असलाम अलेकुम दोस्तों उमीदी के अब सब खेरे से होंगे और वेलकम तो मैं यूटूब चैनल और अभी तो सुबह के साथ बच चुके हैं और मैं चत पे आया हूँ जैसे कि आप देख सकते हैं चत पे आया हूँ और अपने लिए नाश्ता भी लेकर आया हूँ चत पे औ अपने में खाऊंगा तो जै काने में मैं आज लेकर आया हूँ चैनने और साथ में एक प्राठ करदी काओंगा तो दोस्तों नाश्ते में आज मैं यही काओंगा आज का जो नाश्ता है वो काफी अच्छा है अलुवले पराठे के साथ चन्ने वो भी काफी मज़े के हैं तो दोनों काके काफी अच्छा लगता है तो आप लोगों ने भी शायद यकीनन काया होगा मज़े के हैं पराठे और साथ में चन्ने और सुबह नाश्टे में तो काफी मज़े के लगते हैं तो जी दोस्तों मैं पहुंच चुका हूँ काना काने और आज आलो पालक खाऊंगा और साथ में सलात और रोटी है तो आज काने में आलो पालक खाऊंगा तो जी दोस्तों डेट बजए है और आप मौसम चेक करें बादल वगएरा तो मुम्किन है कि आज थोड़ी देर बाद बारिश हो पिर से तो आज भी माशाला से काफी अच्छा मौसम है यहाँ आप चेक कर सकते हैं तो जी दोस्तों बारिश बहुत तेजी से हो रही है चत पे यह चत का मनज़र है बहुत तेज वारिश हो रही है अभी आप देख सकते हैं बारिश बहुत तेजी से हो रही है चत पे हैं और मैं अभी बारिश पर ही बारिश में हूँ तो जी आप देख सकते हैं और मौसम कभी ज्यादा खुब्सूरत हो चुका है आज बहुत ही खुश कवार रही है वारान रहमत आप देख सकते हैं कितनी तेजी से बारिश हो रही है बहुत मज़े की बारिश हो रही है आज तो यह हमारे होस्टल के बाहर का नाजारा है अभी यहां पर तोरी देर बाद आप देखेंगे कि पानी बहुत ज्यादा बरेगा बहुत तैजे से माशालला बारिश हो रही है तो दोस्तों आज काफी ज्यादा अच्छा मौसम है बारिश की वज़े से बिनें देहाँ इम्रोज दिगें नीट थेज बारिश अस्ता दिगए दफेसलाबाद और मौसम काफी नॉर्मल हो चुका है क्योंकि यहाँ गर्मी ज्यादा रहती है तो इस वो जैसे तो जी दोस्तों मौसम बहुत हो चुरत हो चुका है और बारिश की आप देख सकते हैं और बस अला करे कुछ मिनों में ऐसे ही बारिश होती रहे आप देख सकते हैं आप देख सकते हैं इसे देख यह कबसे पानी में नहा रहा है यह लड़का छोटा सा बच्चा कबसे पानी में नहा रहा है तो जी दोस्तों इस रोठ पे भी पानी जम चुका है अब देख सेते हैं तो जी देख सकते हैं आप तो जी अप रहा है आप यह रहा है तो जी आप ज़िए तो जी में रोट पे आया हूँ और यहां से आप देख सकते हैं तो जी सामने तो जी आप देख सकते हैं और यह रोट है मैं रोट सत्याना रोट मचली पारब के तरीब साथ में ही दुकाने समोसे की समोसे वाले तो जी मौसम आप देख सकते हैं और रश भी देख सकते हैं आज रश की है क्योंकि यह मैं रोट है सत्याना रोट तो यहां पर रश होती रहती हैं तो जी यहां समोसे और पिर्यानी वह रखी दुकाने तो जी दोस्तों फाइनली बारिश रुक चुके हैं और मुझे लगा था कि आज काफी देर बारिश होगी लेकिन बारिश इतनी ज्यादा नहीं हुए आज और मौसम मलबता काफी अच्छा हो चुका है और अभी दूपी आगी है तो जी आज वैसे काफी इंच्वाई किया में और क्यूंके मौसम काफी अच्छा था तो जी आज का मौसम पर तो बहुत ही मज़ेगा था और मौसम आप चेक करें दोस्तो यहां पर गुलेहरी काफी ज्यादा है हर तरफ आपको मेलेंगे गुलेहरी और मैंने तो पहली पारी देखा है गुलेहरी यह देखे बहुत ही थेज होते है यह तो जी दोस्तो मैं रूम में आचुका हूँ अभी मैं रूम में हूँ और आज तो माशाला से काफी अच्छी बारिश हुई यहां फैसलाबाद में और मैंने खुद इंजुआई भी किया तो उमीद है कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा और आपने यह वीडियो देखा भी होगा फूल तो इंशालला मिलते हैं अगले विलोक में और आप मेरे इस वीडियो को ज्यादे से ज्यादे कमेंट करें लाइक करें शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पे नही में करें इंशाला मिलते हैं अगले विलोग में तब तक अपना खैल रखिये अल्लाह अपज़